हेलो बच्चों, आज हम स्टार्ट करेंगे differentiability. लिमिट्स और कंटिन्यूटी अगर आपने अच्छे से पढ़ लिया है तो आपको differentiability को सीखने में कोई एक परसेंट भी प्रॉब्लम आने वाली है नहीं। पहले हम बिल्कुल बेसिक डेफिनेशन से स्टार्ट करते हैं कि differentiability जो हम चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं इसका मीनिंग क्या है। Differentiability किसी फंक्शन की होती क्या है। जैसे कंटिन्यूटी क्या होती है किसी फंक्शन की, कंटिन्यूटी का सीधा सीधा मतलब होता है कि फंक्शन का ग्राफ ब्रेक नहीं होना चाहिए, फंक्शन का ग्राफ चलते रहना चाहिए, ठीक है। Differentiability का मतलब ये होता है कि अगर x is equal to a के ऊपर आप किसी फंक्शन को डिफरेंशिएशन यानी उसका चेक करना चाहते हो, तो उसका ये मतलब होता है कि उसका जो डेरिवेटिव है ना एफ डैश ए, वो एग्जिस्ट करना चाहिए फाइनाइटली, मतलब उसकी वैल्यू क्या आनी चाहिए बच्चों, फाइनाइट आनी चाहिए। अगर डेरिवेटिव की वैल्यू x की किसी पर्टिकुलर वैल्यू पे फाइनाइट आती है तो हम क्या बोलते हैं कि वो फंक्शन डिफरेंशिएबल है x is equal to a के ऊपर। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देके दिखाता हूँ, देखो बिल्कुल आसान सा एग्जांपल लेते हैं। एफ एक्स इक्वल टू है मान लो आपका एक्स स्क्वायर, आपने कहा जी आप डेरिवेटिव निकालो एफ डैश थ्री, तो मैंने कहा डेरिवेटिव निकाल देता हूँ मैं f dash x, two x आ गया, और एफ डैश थ्री निकालना है, एक्स की जगह कितना पुट कर दूंगा मैं थ्री, यानी कि कितना आ गया सिक्स आ गया। सिक्स क्या है बच्चों, फाइनाइट वैल्यू है ना। सिक्स कैसी वैल्यू है बच्चों, फाइनाइट वैल्यू है। अगर फंक्शन का डेरिवेटिव आप कहते हो एग्जिस्ट करता है फाइनाइटली, तो हम ये कहते हैं कि एफ एक्स is differentiable. ध्यान से देखना ये बात क्या है, फंक्शन क्या कहलाएगा, डिफरेंशिएबल कहलाएगा, कहाँ पे, at x is equal to three पे। यानी कि अगर किसी फंक्शन का derivative x is equal to three पे एक फाइनाइट वैल्यू दे रहा है तो हम बोलेंगे कि वो फंक्शन डिफरेंशिएबल है। डिफरेंशिएबल का मतलब क्या होता है कि उसका डेरिवेटिव एग्जिस्ट करता है, बस इतनी सी बात आप समझ लो। डिफरेंशिएबल फंक्शन का क्या मतलब होता है कि उस फंक्शन का डेरिवेटिव एक फाइनाइटली एग्जिस्ट करता है, बस इतनी सी बात है। अब देखो ये है differentiability की डेफिनेशन, बहुत इंपॉर्टेंट, पूरे चैप्टर की जान है आप ये मान लो। जितने भी क्वेश्चन होंगे ना फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन इस एक डेफिनेशन से आपके सोल्व हो जाएंगे। जैसे एफ डैश एक्स की डेफिनेशन, एफ डैश एक्स की डेफिनेशन ये होती है। एफ डैश एक्स की बच्चों डेफिनेशन क्या होती है याद कर लो इसको, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। Limit h goes to zero f of x plus h minus f of x divide by h, क्या होती है, limit h goes to zero f of x plus h minus f x upon h, इसको क्या बोलते हैं, एफ डैश एक्स बोलते हैं। अगर आपको निकालना हो एफ डैश ए तो आप एक्स को किससे रिप्लेस कर दो बच्चों, ए से रिप्लेस कर दो। एक्स की जगह आप ए लिखोगे तो देखो ये आ गया, एक्स की जगह आप ए लिखोगे तो ये आ गया अपॉन में एच। तो इसको तो रट लो कि एफ डैश ए की डेफिनेशन ये होती है। एफ डैश ए क्या होता है बच्चों, limit h goes to zero f of a plus h minus f of a divide by h. और इसका ही एक सेकंड वर्जन, इसका ही एक सेकंड वर्जन ये भी है। एफ डैश ए निकालने का एक तो डेफिनेशन ये होगी और एक फॉर्मूला ये हो गया, limit x goes to a F x minus f a upon x minus a, मतलब नीचे से एक्स एफ हटा दो, एक्स और ए रख लो, और एक्स किसको अप्रोच कर रहा है यहाँ पे, ए को अप्रोच कर रहा है। जैसे मैं आपको एक तरीका बताता हूँ, ये क्या होती है पता है, ये होती है बाय फर्स्ट प्रिंसिपल, यानी कि हम किसी फंक्शन का डेरिवेटिव निकाल रहे हैं किससे, फर्स्ट प्रिंसिपल से। फर्स्ट प्रिंसिपल का मतलब बच्चों प्रूफ, ये एक किस्म का प्रूफ हो गया। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देके दिखाता हूँ। फंक्शन आपने मान लिया एफ एक्स कितना है, एक्स स्क्वायर, और आप मुझसे कह रहे हो फाइंड आउट करो एफ डैश थ्री। आंसर तो कितना है इसका, सिक्स आ गया ना, बट मैं कहता हूँ डायरेक्ट नहीं, मेरे को प्रूफ करके बताओ, प्रूव करके बताओ कि ये आया कैसे। तो आप कहोगे जी डेफिनेशन यूज कर लो, हो जाएगा प्रूफ भी। तो फंक्शन की डेफिनेशन अगर एफ डैश ए ये है तो इसमें एक्स ए की जगह कितना पुट कर दे, थ्री पुट कर दे, तो कितना आएगा बताओ, limit h goes to zero f of three plus h minus f of three divide by कितना बच्चों, एच, ये आ गया। अब एक बच्चा तो क्या करेगा, इसमें x को क्या पुट कर दो आप, एक बात बताओ ये क्या चीज है, ये, ये f of three plus h, आपके पास बच्चों जब एफ एक्स है और f of three plus h निकालना चाहते हो तो एक्स की जगह क्या लिख दो, थ्री प्लस एच लिख दो, ये लो, और माइनस एफ थ्री निकालना चाहते हो तो थ्री लिख दो, divide by h, divide by h. अब आप इसमें एच को डायरेक्ट जीरो नहीं पुट कर सकते क्योंकि ये जीरो बाय जीरो फॉर्म बन जाएगी, ठीक है। तो अब आप क्या करो, इसका पहले स्क्वायर खोल लो, या तो लोपिटल लगा दो या स्क्वायर खोल दो, a square plus b square plus six h minus nine upon h, nine से नाइन कट गया ऊपर, क्या बच गया बच्चों, limit h goes to zero, h common ले लो ऊपर से, ये लो एच भी कट गया, एच को क्या पुट करो, जीरो, आंसर कितना आ गया देखो सिक्स आ गया। तो ये प्रूव हो गया इस चीज से कि ये डेफिनेशन सही है, ये हमारे जो फंक्शन का डेरिवेटिव निकाल के देगी वो सही सही निकाल के देगी, ठीक है। ये डेरिवेटिव निकालने की एक डेफिनेशन है जिससे हम हर तरह के फंक्शन का डेरिवेटिव बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। बट एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन आ गया तो बताओ क्या आप डिफरेंशिएशन ऐसे करोगे क्या? जब आपको डिफरेंशिएशन सीधा ही पता है, आप उसमें x की वैल्यू को डायरेक्ट क्या पुट कर देना, थ्री पुट कर देना डेरिवेटिव निकाल के। बट अगर एग्जाम में ये पूछ लिया कि ये चीज़ क्या डिनोट करती है, तो आपको पता होना चाहिए ये क्या डिनोट करती है, एफ डैश ए डिनोट करती है, ठीक है। और डेफिनेशन की मैं कहता हूँ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है इस चैप्टर के अंदर। जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दिया ये कि एफ डैश टू निकालो, मैंने आपको एक तरीके से तो निकाल के दिखाई दिया, एफ डैश टू कह लो या एफ डैश थ्री कह लो, ठीक है। मैं दूसरी डेफिनेशन से और निकाल देता हूँ। दूसरी डेफिनेशन क्या है बच्चों, एफ डैश ए की limit x goes to a, definition बार बार लिखो याद हो जाएगी, f x minus f a upon x minus a, यही है ना बच्चों। आप पुट कर दो ए को कितना, टू, क्योंकि मैं एफ डैश टू निकालना चाहता हूँ, ठीक है।
मैं कहता हूँ बार बार आप जो है ना इस डेफिनेशन को लिखोगे ना आपको सब कुछ याद हो जाएगा। ए को टू पुट कर दिया मैंने, ये आ गई। अब आप क्या करो, वैल्यू पुट कर दो। अब आप वैल्यू पुट कर दो एफ एक्स की। एफ एक्स कितना बच्चों, एक्स स्क्वायर, एफ टू कितना, two square, divide by x minus two. ये वही बात होगी कि लोपिटल लगा दो, चाहे इसके फैक्टराइज कर दो इसको। ऊपर क्या हो जाएगा, x minus two into x plus two divide by x minus two. X minus two cancel हो गया, एक्स को कितना पुट कर दो, टू पुट कर दो। देखो आ गया ना आंसर फोर। चाहे आप इससे निकालो, चाहे एक दूसरी डेफिनेशन आल्सो दूसरा मेथड देखो। एफ डैश ए का एक और मेथड क्या था बताओ, limit h goes to zero f of a plus h minus f of a और डिवाइड बाय क्या था बच्चों, एच। इसमें आप ए को क्या पुट कर दो, ए को पुट कर दो टू, एफ डैश टू निकल जाएगा क्या, f dash two. Limit h goes to zero f of two plus h minus f of two divide by h. अब बताओ f of two plus h कहाँ से लेके आए, जब अपने पास एफ एक्स है बच्चों तो f of two plus h कितनी बड़ी बात है। एक्स को क्या पुट कर दो, टू प्लस एच पुट कर दो, ये लो टू प्लस एच का whole square minus f of two यानी कि टू स्क्वायर और डिवाइड बाय एच। अब क्या करो, इसको सिंप्लीफाई कर लो। मतलब मैं आपको दोनों फॉर्मूले से निकाल के दिखा रहा हूँ, आंसर भी सेम आएगा और आपको फॉर्मूले भी याद हो जाएंगे, ठीक है। ऊपर फोर कैंसिल हो गया, एच कॉमन लोगे, एच ऊपर से कॉमन ले लो, एच प्लस में four divide by h, h से एच कट गया और एच को जीरो पुट करो तो देखो यहाँ से भी फोर आंसर, यहाँ से भी फोर आंसर, इसका मतलब दोनों फॉर्मूले हमारे क्या सही है। अब मैं आपको याद करवाने का तरीका बताता हूँ। मैं आपको ये बताऊंगा कि आप इन दोनों फॉर्मूले को याद कैसे करोगे। आप मेरे कहने से ऐसे लिख के देख लो। लिमिट मैं आपसे पूछ रहा हूँ, आप मेरे को आंसर बताते जाना। X goes to three f x minus f three upon x minus three, ये क्या है, ये आप कहोगे सर एफ डैश थ्री है, है ना, एफ डैश थ्री। अब आप है ना पांच छह चीज़ें लिख के देख लो, ऐसी ऐसी आपको सारी चीज़ें याद हो जाएगी। Limit x goes to four f x minus f of four upon x minus four, ये किसको रिप्रेजेंट करता है, एफ डैश फोर को, ठीक है। अब मैं आपसे पूछ रहा हूँ limit x goes to seven f x minus f seven upon x minus seven, ये क्या चीज़ रिप्रेजेंट करता है, एफ डैश सेवन। अब आप खुद देखो, ऐसी चार पांच बार और आप लिख के देख लोगे तो क्या आपको याद नहीं हो जाएगा। अगर मैं कहूँ कि एग्जाम में आपसे ये पूछ ले कि limit x goes to eight f x minus f eight upon x minus eight की ये क्या चीज़ है, तो आप बता नहीं दोगे उसको कि ये क्या चीज़ है, एफ डैश एट है। समझ रहे हो आप मेरी बात। इस तरह से बार बार चीज़ों को लिख के देखोगे ना आपको सारी डेफिनेशन याद हो जाएगी। फिर एक दूसरी वाली जो डेफिनेशन है वो भी लिख के देख लो। मैं कहता हूँ limit h goes to zero, अब आप खुद बताना मेरे को कि क्या है, f of three plus h minus f of three divide by h, ये क्या है? ये आप कहोगे जी फिर से ये एफ डैश थ्री है, है ना, क्योंकि ये इसका दूसरा वर्जन है, लेकिन ये दोनों चीज़ें क्या है बच्चों, सेम है। फिर मैं लिखता हूँ limit h goes to zero f of four plus h minus f of four divide by h, ये क्या है बच्चों, एफ डैश फोर है। मैं कहता हूँ दोनों चीज़ें आप बारी बारी से ना पैरेलली लिख के देख लो, आपको पता लग जाएगा कि दोनों डेफिनेशंस के अंदर डिफरेंस क्या है, है ना। याद कैसे रखेंगे, limit h goes to zero f of seven plus h minus f of seven upon h, ये क्या है बच्चों, एफ डैश सेवन है, ठीक है। ये हो गया, ये लिख के देख लो, limit h goes to zero f of eight plus h minus f of eight divide by h, ये क्या है, एफ डैश एट है, ठीक है। मैंने आपको चार चार बार लिख के दिखा दी, ये डेफिनेशन भी, ये डेफिनेशन भी, दोनों अब आपको याद हो जानी चाहिए, ठीक है। और ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि पूरे चैप्टर में ये बहुत ज़्यादा रोल प्ले करेगी डेफिनेशन। अब बताओ, अब मैं डेफिनेशन से आपको नहीं निकाल के दिखा रहा क्योंकि आपको पता लग गया, निकल जाएगा। आपको f dash pi by three निकालना है, एफ एक्स दे रखा है, एफ एक्स दे रखा है तो एफ डैश एक्स निकालो, कोस एक्स, और एक्स को कितना पुट कर दो बच्चों, पाई बाय थ्री, यानी कि कोस सिक्सटी, और कोस सिक्सटी कितना होता है, वन बाय टू, तो आंसर ही आ गया, ठीक है। अब डेफिनेशन से थोड़े निकालेंगे हम, डेफिनेशन से आपको निकालना नहीं है, बल्कि अगर पेपर में ये लिखा आ गया कि let f x equal to sine x, then find करो limit h goes to zero f of pi by six या पाई बाय थ्री लिख लो, pi by three plus h minus f of pi by three और डिवाइड बाय एच, इसका आंसर निकालो। तो आप बताओ, क्या आप जानते नहीं कि ये तो क्या चीज़ है, ये बच्चों क्या चीज़ है, ये f dash pi by three तो है, ये क्या चीज़ है, f dash pi by three, और एफ एक्स आपको दे रखा है, एफ डैश एक्स आप निकाल लोगे कोस एक्स, और उसमें एक्स को क्या पुट कर दो, पाई बाय थ्री पुट कर दो, कोस सिक्सटी यानी कि वन बाय टू। मेरे कहने का मतलब ये है, एग्जामिनर आपको फंक्शन देके डायरेक्ट ये थोड़े कहेगा कि ये निकालो, वो तो कोई भी बच्चा निकाल देगा। एग्जामिनर आपको फंक्शन देके ये निकलवाएगा आपसे, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि ये चीज़ जो है ना वो यही होती है, ठीक है। तो मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि डेफिनेशन का इसलिए इंपॉर्टेंट रोल है कि आप इससे ये पता लगा पाओ। बट अगर मान लो आपको नहीं पता लगता पेपर में, मैं कहता हूँ फंक्शन है आपके सामने एक्स स्क्वेयर और आपको एग्जाम में कह दिया कि फाइंड करो limit x goes to two F x minus F two और अपॉन एक्स माइनस टू। अब तो आप तुरंत पहचान लोगे कि ये जो चीज़ मैं पूछ रहा हूँ ये ये क्या है पता है, ये एफ डैश टू है। मतलब आप कहोगे सर डेरिवेटिव निकाल दो एक्स स्क्वायर का और एक्स को क्या पुट कर दो, फिर टू पुट कर दो, आंसर आ जाएगा, बिल्कुल आ जाएगा। बट मान लो एक बच्चे को पता ही नहीं, वो सिर्फ पेपर में लिमिट पढ़ के गया है और कंटिन्यूटी पढ़ के गया है, differentiability पढ़ के ही नहीं गया वो, तो फिर उसको याद ही नहीं है ना फॉर्मूला। फिर भी मैं कहता हूँ ये क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा। कैसे? Limit x goes to two f x minus F two upon x minus two. आप ये बताओ वो बच्चा डायरेक्ट क्या कोशिश करेगा कि एक्स को क्या पुट कर दूं, टू। जैसे उसने एक्स को टू पुट करने की कोशिश करी, ये कौन सी फॉर्म बन गई, जीरो बाय जीरो फॉर्म। अगर ये जीरो बाय जीरो फॉर्म है तो बच्चों आप क्या लगाओगे, लोपिटल, एल हॉस्पिटल रूल लगाओ। एफ एक्स का derivative f dash x, F two तो एक कांस्टेंट वैल्यू होती है ना, और उसका डेरिवेटिव क्या होता है, जीरो, और एक्स का डेरिवेटिव कितना होता है, वन। तो मतलब कुल मिला के ये आपका आ गया limit x goes to two f dash x. अब एक्स को क्या पुट कर दो इसमें, टू, तो ये क्या है देखो एफ डैश टू है। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि आपको नहीं भी पता ना कि एफ डैश टू है, तो भी आप इसमें लोपिटल रूल लगा के एक ही स्टेप में पता कर सकते हो कि ये एफ डैश टू है। मेरे कहने का सिर्फ मतलब ये है कि आपको इस क्वेश्चन को लिमिट के हिसाब से सोल्व नहीं करना, आपको differentiability की डेफिनेशन को याद करके सोल्व करना है, ठीक है, क्योंकि उससे डायरेक्ट पता लग रहा है कि ये चीज़ एफ डैश टू है। तो जब आपको एफ एक्स बता दिया किसी ने तो आप एफ डैश एक्स निकाल लो, और एफ डैश एक्स निकल गया तो एफ डैश टू भी निकल जाएगा। एक्स की जगह क्या पुट कर दो, टू पुट करो, ठीक है। तो आपको पहचानना है कि ये चीज़ क्या है, एफ डैश टू, और पहचानोगे कब, जब एक ही चीज़ को बार बार लिख के देखोगे। जैसे मैंने आपको चार चार बार एक डेफिनेशन को लिख के दिखाया, पहचान हो जाएगी, और पहचान होगी तो क्वेश्चन सोल्व हो ही जाएगा। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन। अब ये है बच्चों कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट, बल्कि मैं कहता हूँ ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है, ये जो मैं चार पांच पॉइंट अब आपको आगे दस मिनट में बताऊंगा ना, ये पूरे चैप्टर की जान है, मतलब कि पूरा चैप्टर इन पॉइंट से सोल्व हो जाएगा, आप ये मान लो, ठीक है। पहली जो कॉन्सेप्ट है, सबसे पहला कॉन्सेप्ट वो क्या है, differentiability इंप्लाइज कंटिन्यूटी। इस सिंबल को Mathematics में क्या बोलते हैं, इंप्लाइज। ये सिंबल होता है ना, that implies बोल दो या इंप्लाइज बोल दो। इसका मतलब पता है क्या होता है, differentiability इंप्लाई करती है कंटिन्यूटी। मतलब अगर एक फंक्शन डिफरेंशिएबल है, क्या है, मैं क्या बोला, अगर एक फंक्शन डिफरेंशिएबल है x is equal to a पे, तो वो फंक्शन कंटिन्यूअस भी हमेशा होगा। अगर एक फंक्शन डिफरेंशिएबल है तो वो फंक्शन कंटिन्यूअस भी हमेशा होगा। इस लाइन का इतना सा मतलब है, ठीक है। आपको मैं आसान भाषा में बता देता हूं कि इसको याद कैसे रखोगे। Differentiability आप ये मान लो एक बड़ा क्वेश्चन है। Differentiability क्या है बच्चों, एक बड़ा क्वेश्चन है और कंटिन्यूटी क्या है, एक छोटा क्वेश्चन है। उसी जैसा, उसी कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस्ड एक छोटा क्वेश्चन है। तो आप ये मान लो अगर किसी बच्चे ने बड़ा क्वेश्चन सोल्व कर दिया, बड़े क्वेश्चन का मतलब ये लो differentiability का मतलब उस बच्चे ने ऐसा क्वेश्चन सोल्व कर दिया। देखो ध्यान से समझना मेरी बात, एक बच्चे ने ये क्वेश्चन सोल्व कर दिया, इसका क्या निकाल दिया उसने बच्चों, करेक्ट आंसर निकाल दिया। अगर इस बच्चे ने इतना बड़ा क्वेश्चन सही से सोल्व कर दिया, क्या आप कह सकते हो कि वो बच्चा इस क्वेश्चन को सोल्व नहीं करेगा? आप कहोगे सर इस क्वेश्चन को तो वो सोल्व करे ही करेगा। जब इतना बड़ा वो 100% एक्यूरेसी के साथ सोल्व कर सकता है तो इस क्वेश्चन को सोल्व करने में तो प्रॉब्लम आएगी नहीं ना। तो यानी कि जब बड़ा क्वेश्चन ही आपने सोल्व कर दिया तो छोटा तो आप सोल्व कर ही दोगे। तो इसको बोलते हैं अगर कोई फंक्शन डिफरेंशिएबल हो गया तो वो कंटिन्यूस तो होगा ही होगा, ठीक है। और ये बड़े छोटे क्वेश्चन वाली बात देखना अब आपको कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी, ये याद रखने में कि ये कॉन्सेप्ट आगे और क्या-क्या रोल प्ले करेंगे, ठीक है। अभी तक सिर्फ मैंने आपको क्या बताया, अगर कोई फंक्शन डिफरेंशिएबल है x is equal to A के ऊपर तो वो फंक्शन कंटिन्यूस भी है, बट कन्वर्स ट्रू नहीं है। कन्वर्स ट्रू का मतलब मैं ये कह रहा हूं कि अगर फंक्शन डिफरेंशिएबल है तो वो कंटिन्यूस होगा, बट मैं ये नहीं कह रहा कि अगर फंक्शन कंटिन्यूस होगा तो वो पक्का डिफरेंशिएबल भी होगा। यानी कि एक बच्चे ने इस क्वेश्चन को सोल्व कर दिया, तो क्या आप ये कह सकते हो कि सर इस बच्चे ने ये क्वेश्चन सोल्व कर दिया ना तो वो बच्चा इस क्वेश्चन को भी सोल्व कर देगा? बताओ, क्या आप गारंटी लेते हो कि एक बच्चे ने ये क्वेश्चन तो सोल्व कर दिया तो वो ये भी सही सोल्व करेगा 100% एक्यूरेसी के साथ? मैं कहता हूँ गारंटी तो नहीं ले सकते, क्योंकि ये क्वेश्चन तो दिखने में क्या है, बड़ा है, है ना। तो ये नहीं कह सकते आप कि आपने छोटा क्वेश्चन अगर सोल्व कर दिया उसी कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस्ड अगर बड़ा क्वेश्चन पेपर में आ गया तो वो भी आप सोल्व कर दोगे, ऐसी कोई गारंटी नहीं ले सकता, ठीक है। तो कंटिन्यूटी का मतलब differentiability नहीं है, बट differentiability का मतलब कंटिन्यूटी जरूर है। एक पॉइंट क्लियर हो गया। दूसरा पॉइंट, ये देखो वही बात आ गई, अगर कोई फंक्शन कंटिन्यूअस नहीं है तो वो डिफरेंशिएबल भी नहीं है। अगर बच्चों कंटिन्यूअस ही नहीं है कोई फंक्शन तो वो डिफरेंशिएबल तो पक्का ही नहीं है। क्या मतलब इसका? कंटिन्यूअस का मतलब क्या होता था, छोटा क्वेश्चन, और नोट, नोट का मतलब छोटा क्वेश्चन सोल्व नहीं हुआ। जब आपसे छोटा क्वेश्चन ही सोल्व नहीं हुआ तो फिर 100% मैं कह सकता हूं अगर एक बच्चे ने इसका आंसर इनकरेक्ट निकाल दिया, अगर इस बच्चे से यही क्वेश्चन सोल्व नहीं हुआ तो आप मुझे बताओ मैं कैसे उम्मीद करूं कि ये बच्चा इस क्वेश्चन का सही आंसर निकाल देगा? बताओ। आप कहोगे जी हो सकता है निकाल दे, मैं एक्सेप्शन की बात नहीं कर रहा, मैं तो आपको एक याद करने का तरीका बता रहा हूँ। अगर किसी बच्चे ने इस क्वेश्चन का आंसर ही गलत निकाल दिया, छोटे से क्वेश्चन का, तो हम 100% मान के चलेंगे कि इस क्वेश्चन का आंसर भी वो बच्चा गलत निकालेगा। मतलब अगर कोई फंक्शन कंटिन्यूस नहीं है तो वो डिफरेंशिएबल भी नहीं होगा। समझ गए आप? दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट देखो, इसमें क्या कहता है, अगर एक फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं है, मैं क्या कह रहा हूं बच्चों, अगर एक फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं है तो हम कुछ नहीं कह सकते उसकी कंटिन्यूटी के बारे में। मतलब कि अगर एक फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं है तो हम ये नहीं कह सकते कि वो कंटिन्यूस भी नहीं है। इसका क्या मतलब हुआ बताओ? नॉट डिफरेंशिएबल का मतलब क्या हुआ? आसान भाषा में पूछ रहा हूं आपसे। इसका मतलब ये हुआ कि सर बड़ा क्वेश्चन, differentiability का मतलब क्या होता है, बड़ा सा क्वेश्चन, नोट का मतलब क्या है, सोल्व नहीं हुआ। आप ये बताओ, एक बच्चे से बड़ा क्वेश्चन सोल्व नहीं हुआ, इसका मतलब मैंने एक बच्चे को क्वेश्चन दिया ये, मैंने एक बच्चे को ये क्वेश्चन दे दिया और उसने आंसर क्या निकाल दिया इसका, इनकरेक्ट निकाल दिया, मतलब कि उससे सोल्व नहीं हुआ। तो मैं क्या मानूं कि उस बच्चे को अगर मैं ये क्वेश्चन दे दूं तो बताओ वो सोल्व करेगा कि नहीं करेगा। अब मुझे क्या पता कि उस बच्चे को प्लस माइनस करना आता है कि नहीं आता। मैं ये थोड़े कह सकता हूँ कि आपसे इतना बड़ा क्वेश्चन सोल्व नहीं हुआ तो ये भी सोल्व नहीं होगा, नहीं, ये भी नहीं कह सकता। मैं ये भी नहीं कह सकता कि चलो मान लिया कि इतना बड़ा क्वेश्चन तो आपसे सोल्व नहीं हुआ बट ये तो आप हंड्रेड परसेंट कर ही दोगे। आप समझ रहे हो ना मेरी बात का मतलब कि मैं कुछ भी कह नहीं सकता कि ये क्वेश्चन अगर उस बच्चे ने सोल्व नहीं किया तो ये सोल्व करेगा कि नहीं करेगा, मैं नहीं कह सकता, ठीक है। मैं यहाँ पे यही कह रहा हूँ, अगर एक फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं है तो उसकी कंटिन्यूटी के बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता, वो कंटिन्यूस हो भी सकता है और कंटिन्यूस नहीं भी हो सकता, ठीक है। मैं आपको ये सारे एग्जाम्पल इसलिए दे रहा हूँ ताकि जब सारी चीज़ें मिक्स हो जाएगी ना तो आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है। ये छोटे बड़े क्वेश्चन से आप बिल्कुल आराम से सोच लोगे कि कंटिन्यूस फंक्शन अगर है तो आप ये नहीं कह सकते कि वो फंक्शन डिफरेंशिएबल भी है, बट अगर डिफरेंशिएबल है तो वो कंटिन्यूस भी है, और कंटिन्यूस नहीं है तो डिफरेंशिएबल भी नहीं है, बट डिफरेंशिएबल नहीं है तो ये नहीं कह सकते कि वो कंटिन्यूस है कि नहीं है, ठीक है। ये हो गया। चौथा point, right hand derivative and left hand derivative. जैसे हम लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट निकालते थे, यहाँ पे बच्चों क्या निकालेंगे, राइट हैंड डेरिवेटिव और लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव। डेरिवेटिव की डेफिनेशन क्या होती है बताओ? एफ डैश ए की डेफिनेशन क्या होती है, limit x goes to a f x minus f a upon x minus a. अगर आप निकालना चाहते हो राइट हैंड लिमिट तो इस डेफिनेशन में ए के ऊपर क्या लगा दो, प्लस का साइन, और लेफ्ट हैंड लिमिट में, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव में ए के ऊपर माइनस का साइन, तो ये दोनों आपके डेरिवेटिव आ जाएंगे। अगर ये दोनों डेरिवेटिव बच्चों इक्वल है, क्या कह रहा हूं मैं, अगर ये दोनों डेरिवेटिव इक्वल है और दोनों के दोनों फाइनाइट भी है, मतलब कि इनफाइनाइटली इक्वल नहीं होने चाहिए, फाइनाइटली इक्वल होने चाहिए, तो हम कहेंगे कि फंक्शन डिफरेंशिएबल है x equal to ए पे, या फिर कह दो कि एफ डैश ए जो है वो एग्जिस्ट करता है। मतलब कि अगर कोई फ़ंक्शन पीस वाइज फ़ंक्शन है, जिसकी दो दो डेफिनेशन आपको दे रखी है, x is equal to two से x is equal to two या फिर इसके लिए फ़ंक्शन की डेफिनेशन अलग है और इसके लिए फ़ंक्शन की डेफिनेशन अलग है तो आप एक बार राइट हैंड डेरिवेटिव निकालोगे, एक बार लेफ़्ट हैंड डेरिवेटिव निकालोगे और दोनों से आंसर अगर सेम आ गया और फाइनाइट आ गया तो आप कहोगे उसका डेरिवेटिव एग्जिस्ट करता है, यानी कि वो फ़ंक्शन डिफरेंशिएबल है, अदरवाइज़ नहीं है, ठीक है। एग्जाम्पल भी दूँगा मैं आपको, जैसे ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है और इस एक क्वेश्चन से ना मैं जो आपको कॉन्सेप्ट समझाऊँगा वो इस लेक्चर में पाँच छह क्वेश्चंस को सोल्व कर देगा आसानी से, ध्यान से समझना। मैं कहता हूँ ये आपको फ़ंक्शन दे रखा है, ठीक है, और आपको क्या निकालना है, चेक करना है कि ये फ़ंक्शन डिफरेंशिएबल है x equal to zero पे या फिर नहीं है। चेक करें, आपको एफ़ एक्स बच्चों दे रखा है ना, मैं कहता हूँ आप एफ़ डैश एक्स निकाल दिया करो यहीं से, बिना डेफिनेशन का यूज़ करें, ठीक है। एफ़ डैश एक्स निकालो, ई की पावर एक्स प्लस टू का डेरिवेटिव क्या होता है, ई की पावर एक्स होता है। यहाँ से एफ़ डैश एक्स निकालो, माइनस एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव कितना होता है बच्चों, टू एक्स, और थ्री का क्या होता है, ज़ीरो। अच्छा, अब ये कौन बताएगा कि लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव कौन सा है इसमें से और राइट हैंड डेरिवेटिव कौन सा है। X is equal to zero पे चेक कर रहे हैं तो ज़ीरो से छोटी वैल्यू के लिए ये क्या कहलाएगा, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव है ना। ई की पावर x, x को क्या पुट करो, ज़ीरो यानी कि वन, और राइट हैंड डेरिवेटिव x की वैल्यू ज़ीरो या ज़ीरो से बड़ी, तो यहाँ पे इसमें x को क्या पुट करो बच्चों, ज़ीरो, तो क्या आ गया, ज़ीरो। अब आप मेरे को बताओ क्या ये दोनों वैल्यू इक्वल है? आप कहोगे जी इक्वल नहीं है। इसका मतलब left hand derivative not equal to right hand derivative, this means f x is not differentiable at x is equal to zero. और क्वेश्चन का आंसर आ गया, ठीक है। आपसे पूछा था differentiability चेक करो, आपने differentiability चेक करी और बोल दिया कि डिफरेंशिएबल नहीं है फ़ंक्शन। क्यों? दोनों डेरिवेटिव इक्वल नहीं है। अब मैं कहता हूं अगर कोई बच्चा कहे कि जी मैं तो बाय डेफिनेशन निकालना चाहता हूं, बाय डेफिनेशन निकालना चाहता हूं, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव अलग और राइट हैंड डेरिवेटिव अलग, मैं कहता हूं निकाल के दिखा देता हूं मैं। लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव क्या होता है बच्चों, लिमिट किस पे चेक करना चाहते हो आप, ज़ीरो पे, तो एक्स गोज टू क्या लिखोगे, ज़ीरो माइनस। अब डेफिनेशन क्या होती है डेरिवेटिव को वो याद करो, f x minus f zero, क्योंकि ज़ीरो पे चेक कर रहे हो ना, अपॉन एक्स माइनस ज़ीरो। अब बताओ फ़ंक्शन कौन सा लोगे, फ़ंक्शन ये वाला लोगे या ये वाला? आप कहोगे जी ज़ीरो से छोटा अगर x है तो फ़ंक्शन ये वाला लेना पड़ेगा, तो फ़ंक्शन ले लो, x goes to zero और फ़ंक्शन क्या है, e की पावर x plus में टू, एफ़ एक्स है। एफ़ ज़ीरो कितना होगा बच्चों, एफ़ ज़ीरो को ज़ीरो मत लिख देना, एफ़ एक्स अगर ये है तो एफ़ ज़ीरो कितना होगा, इसमें x को क्या पुट कर दो, ज़ीरो पुट कर दो, ये लो हो गया। नीचे क्या है, x minus zero यानी कि x, करो सोल्व, टू से टू कट गया, ई की पावर एक्स माइनस में वन, और ये तो डायरेक्ट थ्योरम होती है ना, limit x goes to zero e की power x minus one upon x कितना होता है वन। लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव आ गया। अब निकाले right hand derivative, limit x goes to zero plus, देखो डेफिनेशन यही होगी, डेफिनेशन बच्चों डेरिवेटिव की यही होती है, होती है ना। फंक्शन कौन सा यूज करोगे, बस फंक्शन बता दो। फंक्शन आप कहोगे जी जीरो से बड़ा अगर एक्स है तो फंक्शन ये लेना पड़ेगा। ये लो मैंने फंक्शन ये ले लिया, जीरो एफ जीरो, एक्स को जीरो पुट करो और नीचे कितना बच्चों एक्स। अब बताओ ये ब्रैकेट हटाओगे तो थ्री से थ्री कट जाएगा, minus x square by x, एक एक्स कैंसिल कर दो, एक्स को क्या पुट कर दो जीरो। आप मुझे बताना लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव कितना वन, और यहाँ से भी लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव कितना वन, राइट हैंड डेरिवेटिव कितना जीरो और राइट हैंड डेरिवेटिव कितना जीरो। आज के बाद आप ये तो नहीं कहोगे कि हम डेफिनेशन से निकालेंगे लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव, ये बिल्कुल भी मत कहना। क्यों, आपने देख लिया कि चाहे डायरेक्ट निकालो चाहे डेफिनेशन से निकालो, आंसर तो सेम ही आएगा। इसका तो ये मतलब हुआ कि टीचर ने आपको कह दिया कि ये लो function two x cube plus six और निकालो आप एफ डैश फोर। एक बच्चा कहेगा जी मैं तो डेफिनेशन से निकाल के दिखाऊंगा, और क्वेश्चन कैसा है ऑब्जेक्टिव, आपको सिर्फ आंसर बताना है, ठीक है, आंसर बताना चाहे आप कैसे भी बताओ। तो आप एक बच्चा तो ये करेगा ना कि उसका डायरेक्ट डेरिवेटिव निकालेगा और एक्स को क्या पुट कर देगा, उसमें फोर पुट कर देगा। तो बताओ ऐसे निकालोगे ना, ये थोड़े कि आप डेफिनेशन से निकाल के दिखाओगे। जब टीचर को मतलब ही आंसर से है तो फिर हम ये डेफिनेशन यूज क्यों करें, ये तो सब्जेक्टिव पेपर के लिए, ठीक है। तो मेरे कहने का ये मतलब है डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए, बट एग्जाम में डेफिनेशन का यूज नहीं करेंगे, क्योंकि इतना बड़ा कौन करेगा जब डायरेक्ट हमारे को डिफरेंशिएशन आता है इसका, ठीक है। हो गया एक पार्ट तो खत्म कि ये फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं है at x equal to zero. अब इसी क्वेश्चन के जरिए मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ। देखो इस क्वेश्चन में लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव कितना आया था बताओ, वन, और राइट हैंड डेरिवेटिव कितना आया था बच्चों जीरो। ध्यान से सुनना मेरी ये बात, आज के लेक्चर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये। ये दोनों डेरिवेटिव इक्वल नहीं है, दोनों डेरिवेटिव इक्वल नहीं है तो बच्चों हम कहेंगे कि फंक्शन डिफरेंशिएबल तो नहीं है, है ना। फंक्शन का डेरिवेटिव तो एग्जिस्ट नहीं करता x equal to zero पे। लेकिन अब एक बात सुनना, एक कॉन्सेप्ट तो क्लियर हो गया, अब दोबारा लिखो, left hand derivative one, right hand derivative zero, दोनों इक्वल हो ना हो इस बात से कोई मतलब नहीं है, दोनों फाइनाइट है ना, दोनों क्या है बच्चों फाइनाइट है क्या, बिल्कुल फाइनाइट है, दोनों की वैल्यू जो है वो इक्वल नहीं है, कोई बात नहीं, फाइनाइट तो है। अगर फाइनाइट है ना बच्चों तो एफ एक्स डिफरेंशिएबल तो नहीं है लेकिन कंटिन्यूस होगा हमेशा, हमेशा क्या होगा कंटिन्यूस होगा। और मैं इस बात को अभी आपको प्रूव करके दिखाऊंगा, always continuous at x equal to zero.
तो मेरी ये बात ध्यान से सुनो, मैं क्या कह रहा हूँ, अगर ये दोनों डेरिवेटिव इक्वल नहीं आए तो नो डाउट ये फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं है, ये तो डेफिनेशन ही कहती है। बट ये इक्वल तो नहीं है लेकिन दोनों की वैल्यू क्या है बच्चों, फाइनाइट है, तो मैं कहता हूँ फंक्शन कंटिन्यूअस हमेशा होगा। अब मैं आपको प्रूव करके दिखाता हूँ। सिर्फ मेरे को आप ये बता दो, अगर इस फंक्शन की कंटिन्यूटी चेक करनी हो, सब्जेक्टिव पेपर है, तो कैसे चेक करते हो? आप कहते हो जी एक बार तो लिमिट निकालेंगे, लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट क्या आनी चाहिए, इक्वल। निकालें left hand limit, x goes to zero minus, और जीरो से छोटी वैल्यू के लिए फंक्शन क्या है आपका, ई की पावर एक्स प्लस में टू, और एक्स को जीरो पुट करो। लिमिट के हम इतने सारे क्वेश्चन सोल्व कर चुके हैं, तो लिमिट तो आपको निकालनी आती है ना। राइट हैंड लिमिट निकालो, limit x goes to zero plus, और फंक्शन कौन सा यूज करेंगे, ये वाला, एक्स को जीरो पुट करो। देखो लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट दोनों क्या आ गई, इक्वल। इसका मतलब लिमिट तो एग्जिस्ट करती है, लिमिट तो इस फंक्शन की एग्जिस्ट करती है, और वो कितना है बच्चों, थ्री। अब कंटिन्यूटी के लिए क्या करते हैं, एफ थ्री और निकालते हैं ना डायरेक्ट, और जब एक्स, सॉरी ये आपका क्या है, जीरो है ना, जीरो। अब एक्स जब जीरो होता है तब भी तो यही फंक्शन लोगे ना, तब भी तो यही फंक्शन लोगे। तो मैंने क्या बताया था, अगर आपकी लिमिट और उसकी फंक्शन की डायरेक्ट वैल्यू दोनों क्या है बच्चों, इक्वल आ जाए, तो डेफिनेशन क्या कहती है, फंक्शन आपका क्या होता है बच्चों, कंटिन्यूअस होता है at x is equal to zero. समझ गए? यानी मैंने क्या कहा, अगर दोनों के दोनों डेरिवेटिव इक्वल नहीं आए तो फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं है, नो डाउट। लेकिन अगर जो दोनों डेरिवेटिव आपने निकाले ना वो फाइनाइट आ गए, वो क्या आ गए बच्चों, फाइनाइट आ गए, तो वो फंक्शन उस पॉइंट पे कंटिन्यूअस जरूर होगा। ये लाइन तो लिख लो, ठीक है। अगर दोनों राइट हैंड डेरिवेटिव और लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव चाहे इक्वल है या नहीं है, हमें कुछ नहीं मतलब इससे, ठीक है। अगर दोनों के दोनों फाइनाइट वैल्यू रखते हैं तो वो फंक्शन उस पॉइंट पे कंटिन्यूअस हमेशा होगा। बस आप इतनी सी बात लिख लो। अब ये क्वेश्चन देखो, ये तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, बहुत ही ज़्यादा। ये मॉडुलस फंक्शन है बच्चों। मान लो एफ एक्स एक फंक्शन ऐसा है, तो मैं कहता हूँ ये तीन पॉइंट के ऊपर ये फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं होगा। इसको जीरो पुट करो, एक्स की कितनी वैल्यू आ गई ए, यहाँ से एक्स आएगा बी, यहाँ से एक्स आएगा सी। इन तीन पॉइंट के ऊपर फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं होगा। क्या कह रहा हूँ बच्चों मैं, इन तीन पॉइंट के ऊपर फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं होगा, और इन तीन के अलावा एक्स की कुछ भी वैल्यू ले लो उन सब के ऊपर ये डिफरेंशिएबल होगा, एवरीवेयर एल्स ये डिफरेंशिएबल होगा। जैसे तीन कोई जरूर नहीं है, तीन तो मैंने एग्जाम्पल दिए हैं, ये एक भी हो सकता है, दो भी, तीन भी, दस भी, बीस भी। जैसे ये फंक्शन है और मैं आपको कहूँ कि ये बताओ ये फंक्शन कहाँ कहाँ डिफरेंशिएबल नहीं है, तो आप कहोगे जी एक बार इसको जीरो पुट करो, और एक बार इसको ज़ीरो पुट करो। X की दो वैल्यू के ऊपर आप कहोगे f x is not differentiable at x is equal to one and two और बाकी के लिए बाकी सभी जगह क्या है बच्चों डिफरेंशिएबल है मतलब कि and f x is differentiable at all other values of x, all other values of x except one and two, मतलब कि वन और टू को छोड़ के बाकी सभी वैल्यू पे ये फ़ंक्शन का डेरिवेटिव एग्जिस्ट करेगा। ये बात तो होगी differentiability की। अब मैं आता हूँ कंटिन्यूटी के ऊपर। अब मेरे को बस ये और बता दो साथ साथ में कि अगर फ़ंक्शन ये है आपका तो क्या ये कंटिन्यूस है क्या? कंटिन्यूटी का चैप्टर पढ़ा है मैंने आपको, याद करो। मॉडुलस फ़ंक्शन हमेशा क्या होता है? कंटिन्यूस। ये भी क्या होगा हमेशा? कंटिन्यूस। और दो कंटिन्यूस फ़ंक्शन का सम या डिफरेंस भी हमेशा क्या होता है? कंटिन्यूस। यानी कि ये फ़ंक्शन कंटिन्यूस तो हर जगह है, बट डिफरेंशिएबल दो पॉइंट पे नहीं है ये, एक तो वन पे और एक टू पे, उसके अलावा हर जगह क्या है बच्चों ये डिफरेंशिएबल है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ठीक है। अब जैसे ये पेज पे मैंने लिख दिया, अब आप बस मेरे को ये बता दो कि x की किस किस वैल्यू पे इसका डेरिवेटिव एग्जिस्ट नहीं करता, यानी कि डिफरेंशिएबल नहीं है ये फ़ंक्शन। तो एक बच्चे ने कहा जी इसको आप ज़ीरो पुट करो, x की वैल्यू कितनी आ गई बताओ, थ्री बाय टू आ गई। फिर दूसरे बच्चे ने कहा कि इसको भी ज़ीरो पुट करो, x की वैल्यू क्या आ गई, माइनस फाइव। तो मैं ये कह सकता हूँ कि f x is not differentiable at x is equal to three by two and minus five. लेकिन आपको साथ साथ में ये भी पता होना चाहिए कि इन दो पॉइंट पे तो माना कि ये फ़ंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं है, बाकी के लिए क्या कहोगे, बाकी हर जगह डिफरेंशिएबल है। एफ एक्स आप क्या लिखो, f x is differentiable at all other values of x, all other values of x except x is equal to three by two and minus five, यानी कि इनको छोड़ के बाकी सभी वैल्यूज के ऊपर फ़ंक्शन का डेरिवेटिव एग्जिस्ट करता है। अच्छा, कंटिन्यूटी के बारे में, कंटिन्यूटी तो आप बोल दी तो हमेशा क्या होगा बच्चों, ये फ़ंक्शन कंटिन्यूस, क्योंकि ये वाला पार्ट भी कंटिन्यूस, ये वाला पार्ट भी कंटिन्यूस, और दो कंटिन्यूस फ़ंक्शन का सम हमेशा क्या होता है, कंटिन्यूस होता है, डिफरेंस भी, ठीक है। ये हो गया। अब मैंने ये दोनों डेफिनेशन आपको याद करवाई, ये वाली भी डेफिनेशन याद करवा दी मैंने आपको, और ये वाली भी डेफिनेशन याद करवा दी। अब इनकी इंपॉर्टेंस देख लो, ये देखो क्वेश्चन है ये वाला, आपको एफ एक्स दे रखा है और आपको ये लिमिट निकालनी है। आप बताओ, देखते ही आप पहचान नहीं लोगे कि ये तो क्या है सर, ये तो एफ डैश थ्री है। जब आपको एफ एक्स दे रखा है क्वेश्चन में और आपसे पूछा क्या गया है? आपसे पूछा गया है एफ डैश थ्री, तो आप सीधा ही एफ डैश एक्स निकालो ना यहाँ से, फोर्टीन एक्स प्लस में नाइन, और एक्स को कितना पुट कर दो लास्ट में three, fourteen into three plus nine यानी कि फिफ्टी वन। इस क्वेश्चन का क्या आ गया आंसर। लेकिन फिर वही बात, मैं कहता हूँ अगर एक बच्चा differentiability पढ़ के ही नहीं गया तो क्या इसका आंसर नहीं निकाल पाएगा? वो निकाल देगा, इसका आंसर निकालेगा। ये कौन सी फॉर्म है बच्चों? जीरो बाय जीरो फॉर्म। तो वो लोपिटल लगाएगा, एल हॉस्पिटल रूल जैसे ही लगाएगा, ऊपर वाले फंक्शन का डिफरेंशिएशन एफ एक्स का f dash x, f three तो एक कांस्टेंट वैल्यू होती है, उसका डेरिवेटिव जीरो और एक्स माइनस थ्री का डेरिवेटिव वन। तो limit x goes to three f dash x, x को क्या पुट करते हो? थ्री पुट करते हो ना, तो बताओ फाइनली वही मिल गया ना। यानी कि चाहे तो आपको ये डायरेक्ट याद हो कि ये एफ डैश थ्री है, याद नहीं है तो लोपिटल लगा के देख लो, ये बता देगा आपको कि ये क्या है, एफ डैश थ्री है। तो आपको एफ एक्स दे के और एफ डैश थ्री पूछा गया है, तो बताओ क्या आप डेफिनेशन का यूज करोगे क्या? आप कहोगे नहीं सर, हम तो सीधा डेरिवेटिव निकाल के और लास्ट में एक्स को क्या पुट कर देंगे, थ्री पुट कर देंगे बस। अब देखो ऐसा ही ये क्वेश्चन है, ये बताओ ये क्या है, ये चीज़ क्या रिप्रेजेंट करती है, एफ डैश टू रिप्रेजेंट करती है, ऑप्शन नंबर सी आ गया। ये देखो ये क्या रिप्रेजेंट करती है, ये दूसरी तरह की डेफिनेशन है, मैंने बताया था ना, ये दूसरी डेफिनेशन है। ये क्या रिप्रेजेंट करती है, एफ डैश टू, ये यहाँ से पता लग जाएगा। एफ टू है ना, ये एफ डैश टू को रिप्रेजेंट करती है। बताओ एफ एक्स आपके पास है तो एफ डैश एक्स निकाल लो, और एफ डैश टू निकालोगे, एक्स को क्या पुट कर दो, टू, तो ये कितना आ गया बच्चों, फोर्टीन। फोर्टीन इस क्वेश्चन का आंसर है। लेकिन फिर वही बात, मान लो एक बच्चा differentiability पढ़ के ही नहीं गया, ठीक है, तो आपको दूसरा मेथड आना चाहिए कि ये चीज़ क्या है, क्योंकि यहाँ पे differentiability के बारे में तो कुछ कहा ही नहीं ना एग्जामिनर ने, उसने तो ये लिमिट निकालने के लिए कहा है आपसे बस। एक बच्चे ने कोशिश करी क्यों ना एच को डायरेक्ट ही जीरो पुट कर दे, कर दो, एच को डायरेक्ट जीरो पुट करोगे तो जीरो बाय जीरो फॉर्म बन गई क्या, और जीरो बाय जीरो फॉर्म में आप क्या लगाते हो, लोपिटल लगाना, एल हॉस्पिटल रूल। एफ का derivative f dash two plus h same, और इसका डेरिवेटिव वन। अच्छा एफ टू तो कांस्टेंट होता है, डेरिवेटिव जीरो, और एच का डेरिवेटिव वन, यानी कि कुल मिला के हम यहाँ तक पहुंच गए। अब तो एच को क्या पुट कर दो, जीरो पुट कर दो, f dash two plus zero यानी कि एफ डैश टू। तो मैं यही तो कह रहा हूँ आपको कि या तो आपको ये डायरेक्ट पता हो, डायरेक्ट नहीं पता तो आप इसको लोपिटल लगा के प्रूव भी कर सकते हो, वेरीफाई भी कर सकते हो, ठीक है। अब मैं याद कराता हूँ आपको, limit h goes to zero f of seven plus h minus f of seven divide by h, इसका आंसर क्या होगा? आप कहोगे जी इसको देख के लग रहा है कि ये एफ डैश सेवन है, है ना। इस तरीके से आप कुछ भी छोटी छोटी ट्रिक बना के अपने दिमाग में इनको याद कर सकते हो बहुत आसानी से।
अब देखो क्वेश्चन करते हैं हम differentiability के। फर्स्ट क्वेश्चन देखो बच्चों कितना आसान है। एफ एक्स आपको दे रखा है तो ये डिफरेंशिएबल नहीं है, बताओ कहाँ पे? कोई भी बच्चा बता देगा वन के ऊपर ये डिफरेंशिएबल नहीं है। अच्छा बाकी पॉइंट पे क्या कहोगे बताओ? वन के अलावा बाकी पॉइंट के लिए आप बोलोगे कि सर हर जगह ये फंक्शन क्या है, डिफरेंशिएबल है। तो ये लाइन साथ साथ में लिख लो अपनी नोटबुक में, f x is equal to this is differentiable everywhere. ये फंक्शन हमेशा डिफरेंशिएबल है except at x is equal to one, यानी कि x is equal to one को छोड़ के बाकी सभी वैल्यू पे इस फंक्शन का डेरिवेटिव फाइनाइटली एग्जिस्ट करता है, ये कहना चाह रहा हूं मैं, ठीक है। क्वेश्चन हो गया सोल्व। अब इस क्वेश्चन का आंसर तो आप खुद बता दो कि ये क्वेश्चन है कि कहाँ कहाँ ये फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं है, तो एक तो वन के ऊपर और एक टू के ऊपर, तो इन दो पॉइंट पे ये डिफरेंशिएबल नहीं है। अच्छा बाकी के लिए क्या बोलोगे? बाकी हर पॉइंट पे ये फंक्शन डिफरेंशिएबल है। समझ गए आप मेरी बात? थर्ड क्वेश्चन देखो, ये तो अभी हमने किया है, ये क्या चीज रिप्रेजेंट करता है बताओ? ये रिप्रेजेंट करता है एफ डैश थ्री को। एफ डैश एक्स आप निकाल लो टू एक्स, और एफ डैश थ्री आपको चाहिए तो टू इंटू थ्री कितना हो गया सिक्स। सिक्स इस क्वेश्चन का आंसर आ गया। ये देखो अब बताओ मेरे को आप ये क्या चीज रिप्रेजेंट करता है, इससे पता लग रहा है ना ये क्या है एफ डैश टू। तो एफ एक्स आपके पास है, एफ डैश टू तो आप निकाल ही सकते हो ना, अभी निकाला है हमने ये क्वेश्चन। ये क्वेश्चन देखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें लिमिट की प्रॉपर्टी भी लगेगी और differentiability का कॉन्सेप्ट भी लगेगा, ध्यान रखना। इसमें आप, आपको पेपर में कुछ नहीं पता लग रहा कि ये क्या है। एक बच्चे ने क्या है, ये एफ डैश वन है, एक बच्चे ने इसमें कोशिश करी कि x को डायरेक्ट जीरो पुट कर दो, करना है एक बार डायरेक्ट x को zero put, one plus zero यानी कि f one upon f one, f one upon f one कितना हो गया वन, और इसमें जीरो पुट करेगा तो ये तो वन की पावर इन्फिनिटी होगी, और वन की पावर इन्फिनिटी कौन सी फॉर्म होती है बच्चों, इनडेटर्मिनेट फॉर्म होती है ना, इनडेटर्मिनेट फॉर्म। और आप मेरे को बताओ अगर इनडेटर्मिनेट फॉर्म है वन की पावर इन्फिनिटी तो इसका आंसर क्या होता था, याद करो, ई की power limit x goes to zero. जो पावर वाला फंक्शन होता है बच्चों वो तो क्या होता है, आगे आता है, याद करो आता है ना, और जो बेस होता है ये वाला बेस, इस पूरे बेस में से आप एक क्या कर देते हो, माइनस कर देते हो ऐसे, याद आ गया ना। बस अब इसको मैं सिंप्लीफाई करके आपको दिखा रहा हूँ। ई की power limit x goes to zero और ये आपका वन बाय एक्स, अंदर एलसीएम लो, एफ ऑफ वन एलसीएम ले लो, ये लो, ये आ गया। एफ ऑफ वन की वैल्यू पुट कर दो। एफ ऑफ वन बच्चों कितना दे रखा है आपको, देखो थ्री दे रखा है ना, तो ये f of one plus x minus, यहाँ मत पुट करना एफ ऑफ वन की, यहाँ तो यही रखो, ठीक है। इस एफ ऑफ वन की जगह क्या लिख दो, थ्री, और ये क्या है बच्चों एक्स। अभी आपको बताऊंगा कि वहां मैंने क्यों नहीं लिखा, क्योंकि मैं इसको differentiability की डेफिनेशन बनाना चाहता हूँ। ये थ्री तो बाहर कर दो, ये थ्री तो बाहर कर दो, कॉन्स्टेंट है ना ये चीज। अब आप मेरे को बस इतना बता दो कि मैं जो ये रेड पेन से इसको बॉक्स बना रहा हूँ इसके ऊपर, ये पूरी चीज क्या रिप्रेजेंट करती है, ये चीज बता दो आप मेरे को बस। ये रिप्रेजेंट करती है एफ डैश वन को, करती है ना एफ डैश वन को। और एफ डैश वन क्या है, क्वेश्चन में क्या दे रखा है, एफ डैश वन की वैल्यू सिक्स, तो ई की पावर टू इस क्वेश्चन का क्या आ गया, आंसर आ गया। देखो कितना अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है। Differentiability का भी कॉन्सेप्ट यूज हो गया इसमें और लिमिट का कॉन्सेप्ट भी यूज हो गया कि ये जब फॉर्म बन जाती है इनडिटर्मिनेट फॉर्म तो इसको आगे कैसे सोल्व किया जाता है। सिक्स्थ क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन तो हम कर ही चुके। ये क्या है बच्चों, बाय डेफिनेशन ये क्या है आपकी एफ डैश थ्री है ना, एफ एक्स दे रखा है आपको, एफ डैश थ्री निकालना है, निकाल लेना, आंसर आ जाएगा आसानी से। ये क्वेश्चन देखो, अब बस आप मेरे को चेक करके ये बता दो कि ये जो चीज़ पूछ रखी है ये क्या है। एक बच्चे ने कहा जी ये एफ डैश वन है, एफ डैश वन है, आपको एफ एक्स दे रखा है तो निकाल सकते हो ना आप। अगर एफ एक्स बच्चों ये है तो आप बताओ एफ डैश एक्स क्या होगा। रूट एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, one by two root x, और इनटू में क्या करते थे, डेरिवेटिव किसका, रूट के अंदर जो भी लिखा हुआ है। बताओ इसका डेरिवेटिव कितना होता है, माइनस के two x divide by two into twenty five minus x square, two से टू कैंसिल, ये आ गया ना, ये एफ डैश एक्स आ गया। बट आपको क्या चाहिए, एफ डैश वन, एक्स को वन पुट कर दो, ये लो एक्स को वन पुट करोगे कितना आंसर आ गया, minus one by root twenty four, minus one by root twenty four, option number A आ जाएगा। बिल्कुल आसान क्वेश्चन था। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, एट्थ क्वेश्चन में क्या बोलता है, एफ एक्स आपको दे रखा है, बताओ ये फंक्शन किस पे डिफरेंशिएबल नहीं है, पहले तो ये बता दो। एक तो थ्री पे और एक फोर पे है ना, थ्री पे और फोर पे ये फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं है। अच्छा कंटिन्यूटी के बारे में क्या कहना है, कंटिन्यूस हमेशा होगा क्योंकि ये दो कंटिन्यूस फंक्शन का सम है एफ एक्स है ना, तो ये कंटिन्यूस तो हमेशा होगा। ये मत बोल देना कि कंटिन्यूस भी नहीं है, कंटिन्यूस तो हमेशा होगा बट इन दो पॉइंट पे डिफरेंशिएबल नहीं होगा, बाकी सभी पे डिफरेंशिएबल होगा। तो देख लो कंटिन्यूस तो हमेशा है but not differentiable at x is equal to three and x is equal to four, option number A आ जाएगा, बाकी कोई भी ट्रू है ही नहीं।
ये देखो f x greatest integer x है, ठीक है, याद करो मैंने आपको लिखवाया था कंटिन्यूटी के अंदर भी कि ये जी I F function ऐसा फंक्शन है कि ये कंटिन्यूस नहीं होता, ये कंटिन्यूस नहीं होता for all x belongs to integers, मतलब कि एक्स की कोई भी इंटीग्रल वैल्यू के लिए ये फंक्शन कंटिन्यूस नहीं होता, और फंक्शन अगर कंटिन्यूस नहीं है तो वो डिफरेंशिएबल भी नहीं होता। मान गए ये बात? तो बताओ ये कंटिन्यूस है हर जगह, गलत है, कंटिन्यूस होता ही नहीं इंटीग्रल वैल्यू पे। कहता है कंटिन्यूस नहीं है, और कंटिन्यूस नहीं है तो डिफरेंशिएबल भी नहीं है at integral values of x, ये बिल्कुल सही है, ठीक है। नॉन इंटीग्रल, नॉन इंटीग्रल पे तो बच्चों कंटिन्यूस होता है। ये फंक्शन मैंने कहा था ना इंटीजर्स के लिए कंटिन्यूस नहीं होता, बट बाकी सभी वैल्यू के लिए कंटिन्यूस होता है। F x is equal to this is continuous for all x belongs to non integers, है ना, यानी कि एक्स अगर इंटीजर नहीं है तो ये फंक्शन कंटिन्यूस होगा। समझ गए आप मेरी बात? तो ये क्वेश्चन अच्छा था, कॉन्सेप्ट यूज हो गया कंटिन्यूटी का भी और differentiability का भी। ये देखो, ये मैंने क्या बताया था अभी, आपको डेरिवेटिव निकालना है x इक्वल टू जीरो पे, ये तो मोड फंक्शन आ गया ना, और इसको जीरो पुट करोगे तो x इक्वल टू जीरो पे तो इसका डेरिवेटिव एग्जिस्ट ही नहीं करता ना, तो सीधा बता देना, ठीक है। अच्छा ये अकेला आ जाए तब भी, या एफ एक्स ऐसा आ जाता ना, ये ई की पावर में आ जाता ये, तब भी आप कहते हैं ना एफ डैश जीरो, ये भी क्या बोलते हैं आप, डज not exist. चाहे ये अकेला आ जाए, चाहे कुछ पावर में आ जाए, चाहे ई की पावर में आ जाए, ये कभी भी डेरिवेटिव एग्जिस्ट करेगा ही नहीं, ठीक है। ये हो गया। ये देखो लिमिट में मैंने आपको कितनी बार बताया था कि limit x goes to zero sine x by x mod x, ये एग्जिस्ट नहीं करती। मैंने बताया था ना, याद करो, ये एग्जिस्ट नहीं करती। जब लिमिट ही एग्जिस्ट नहीं करती तो फंक्शन कंटिन्यूस भी नहीं होगा, फंक्शन बच्चों कंटिन्यूस भी नहीं होगा। अगर फंक्शन कंटिन्यूस ही नहीं है तो वो डिफरेंशिएबल भी नहीं होगा। F x is not differentiable at x is equal to zero. तो जीरो पे ना तो ये फंक्शन बच्चों कंटिन्यूस है और ना ही ये डिफरेंशिएबल है, तो ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा। ये क्वेश्चन देखो, मैंने क्या बताया था, अगर कोई फंक्शन कंटिन्यूस है तो वो क्या होगा बताओ। कोई फंक्शन कंटिन्यूस है मतलब कि छोटा क्वेश्चन आपने सोल्व कर दिया, तो बड़े क्वेश्चन के बारे में क्या कहोगे कि वो भी सोल्व कर देंगे? नहीं, या कर भी सकते हो, नहीं भी कर सकते, मतलब कि वो डिफरेंशिएबल हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा। एफ एक्स दे रखा है, एफ डैश वन निकालना है, तो ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है। आप एक बार डेरिवेटिव निकालो यहाँ से, एफ डैश एक्स, फंक्शन अगर टू एक्स प्लस वन है तो इसका डेरिवेटिव कितना होता है टू। एक बार यहाँ से डेरिवेटिव निकालो, f dash x eight x, इसमें एक्स को क्या पुट करो बच्चों, एक्स की जगह कितना पुट करो वन, तो बताओ इसमें से लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव कौन सा, राइट हैंड डेरिवेटिव कौन सा? X की वैल्यू वन से छोटी है तो मतलब ये कौन सा डेरिवेटिव है, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव। X की वैल्यू वन या वन से बड़ी है तो ये कौन सा डेरिवेटिव हुआ, राइट हैंड डेरिवेटिव। तो बताओ ये दोनों डेरिवेटिव इक्वल नहीं है ना, ये इक्वल नहीं है तो एफ डैश वन एग्जिस्ट नहीं करता। बट आप बस मेरे को एक बात बता दो, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट क्या है इसमें? ये बात तो सभी बच्चों को पता है कि अगर दोनों डेरिवेटिव इक्वल नहीं होते तो फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं होता। बट इसके साथ साथ मैंने एक चीज़ आपको और बताई थी ना, अगर लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव दोनों के दोनों क्या होते हैं बच्चों, फाइनाइट वैल्यू होते हैं, ये बोथ are finite, then आप कहोगे फंक्शन जो है वो कंटिन्यूअस है बच्चों, किसके ऊपर, at x is equal to one के ऊपर, ये कंटिन्यूअस है, समझ गए। तो जब भी ये चीज़ आए ना कि दोनों डेरिवेटिव फाइनाइट है और इक्वल नहीं है, तब तब आपको रिवाइज करना है अपने मन में कि मान लिया कि फंक्शन डिफरेंशिएबल तो नहीं है, बट अगर पेपर में कंटिन्यूटी पूछ ले जाएगा ना तो ये फंक्शन कंटिन्यूअस है। क्यों? क्योंकि ये दोनों डेरिवेटिव क्या है, एक फाइनाइट वैल्यूज है, ठीक है, हो गया। ये बता दो, ये तो मैंने अभी आपको बताया कि ये मोड एक्स आ गया तो ये function x equal to zero के ऊपर तो डिफरेंशिएबल नहीं होता ना, डिफरेंशिएबल नहीं होता, इसका मतलब बच्चों एफ डैश जीरो तो एग्जिस्ट ही नहीं करता, डज not exist, तो ये क्या आ जाएगा आपका, डज not exist आ जाएगा। ये देख लो, अभी बताया था ना मैंने, ई की पावर में भी आ जाए चाहिए, तो ये आपको क्या कहते हैं, देखो ध्यान से पढ़ो, क्वेश्चन क्या पूछ रखा है, the set of all points of differentiability of the function this. ये कहता है x की वो सारी वैल्यू बताओ जिस पे ये फंक्शन डिफरेंशिएबल है। क्या क्वेश्चन है, इसको लिख लो इस लाइन को अपनी नोटबुक में, इस क्वेश्चन के सामने कि पूछ क्या रहा है, x की वो सारी वैल्यू पूछ रहा है जिसके ऊपर ये फंक्शन डिफरेंशिएबल है, मतलब इसका डेरिवेटिव एग्जिस्ट करता है। आप बताओ कहाँ पे डेरिवेटिव एग्जिस्ट नहीं करता इसका, f x is not differentiable at x is equal to zero, मतलब कि जीरो पे डेरिवेटिव एग्जिस्ट नहीं करता, बाकी सभी जगह, बाकी सभी जगह करता है। तो कौन कौन से पॉइंट आगे बताओ, सारे रियल नंबर में से बस एक जीरो छोड़ दो, बाकी सभी पे ये फंक्शन क्या है बच्चों, डिफरेंशिएबल है, मतलब कि इसका डेरिवेटिव एग्जिस्ट करता है, ये बात है। इस क्वेश्चन को देख लो, एफ डैश जीरो निकालना है, अभी तो हमने किया था ये क्वेश्चन, ठीक है, ये डज not exist आ जाएगा क्योंकि इसका लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव अलग अलग वैल्यू आई थी। ये देखो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव फाइनाइट है बच्चों, देखो ध्यान से, वही थ्योरम आ गई, फाइनाइट है x इक्वल टू ए के ऊपर, तो बताओ इक्वल नहीं है तो फंक्शन कैसा होता है, कंटिन्यूस होता है ना। मैंने कहा था इक्वल हो ना हो इस बात से कोई मतलब नहीं है, बस फाइनाइट होने चाहिए। अगर फाइनाइट है तो फंक्शन क्या हो जाएगा बच्चों, कंटिन्यूस हो जाएगा।
ये क्वेश्चन देखो, इसमें क्या कहता है, ये बता दो आप मेरे को, ये क्या चीज़ है? ये एफ डैश टू है ना, ये क्या है बच्चों, एफ डैश टू है। एफ डैश टू है, ये फंक्शन आपको दे रखा है जब आ, एक्स जो है ना वो कोई भी रियल नंबर हो सकता है, बट वन और टू नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता पता है? ये वन और टू अगर हो गया ना तो ये डिनोमिनेटर क्या बन रहा है, देखो जीरो बन रहा है वन पे भी और टू पे भी। तो फंक्शन आप कौन सा यूज करोगे, f x equal to x minus two, और इस डिनोमिनेटर के फैक्टर बना लो एक्स माइनस टू और x minus one. X minus two काट दो ये। अब बताओ एफ डैश एक्स आ गया, वन बाई एक्स का डेरिवेटिव कितना होता है, minus one by x square. F dash x अगर आ गया तो एफ डैश आपको क्या निकालना है, टू, एक्स को टू पुट करो तो कितना आंसर आ गया बताओ, माइनस वन। माइनस वन इस क्वेश्चन का क्या है, करेक्ट आंसर है। अब ये क्वेश्चन देख लो, मैंने अभी बताया था ना कि ई की पावर में मोड एक्स आ गया है ना, तो ये डेरिवेटिव एग्जिस्ट नहीं करता, डज not exist आ गया। ट्वेंटी क्वेश्चन ये कहता है डिफरेंशिएबल है फंक्शन। अगर फंक्शन बच्चों डिफरेंशिएबल होता है तो वो कंटिन्यूस भी होता है ना। मैंने पहला ही कॉन्सेप्ट बताया था ना कि differentiability इंप्लाइज कंटिन्यूटी, यानी कि अगर एक फंक्शन डिफरेंशिएबल है किसी पॉइंट पे तो उस पॉइंट पे कंटिन्यूस तो पक्का पक्का होगा, ठीक है। तो ये हो गया क्वेश्चन। अब ये देख लो, ये क्या चीज़ है, ये ये जो पूछ रखी है ना लिमिट, ये क्या चीज़ है, ये बच्चों एफ डैश थ्री तो है। ये क्या है, एफ डैश थ्री। आपको एफ एक्स दे रखा है, एफ डैश थ्री निकालना है, तो पहले तो आप एफ डैश एक्स निकालो ना, you by we rule लगाओगे ना, डिनोमिनेटर और न्यूमिनेटर दोनों में एक्स के फंक्शन है, तो क्या होता है, डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव और यह फंक्शन सेम लिखोगे, ठीक है। न्यूमिनेटर का डेरिवेटिव करो, न्यूमिनेटर का क्या करो, डेरिवेटिव, सॉरी डिनोमिनेटर का स्क्वायर और जिसका स्क्वायर किया वो फंक्शन सेम, ऊपर वाले का डेरिवेटिव वन, फिर बीच में साइन क्या लगाते हैं, माइनस। अब ऊपर वाला फंक्शन लिखते हैं सेम और नीचे वाले का डेरिवेटिव एक्स माइनस वन का डेरिवेटिव बच्चों वन, तो लिखो इसको एफ डैश एक्स आ गया, x minus one minus x minus one, ऊपर एक्स कट गया माइनस के टू, बताओ ये आ गया। आपको निकालना क्या है, एफ डैश थ्री निकालना है, निकाल दो। एफ डैश थ्री निकालना है तो बच्चों minus two by four minus one by two, ये माइनस वन बाय टू कर लो इसको, ठीक है। करेक्ट आंसर आपका क्या है, माइनस वन बाय टू है। अब ये क्वेश्चन देखो, इस क्वेश्चन में आपसे कह रखा है, देखो ऑप्शन देखो, x equal to two, x equal to two, x equal to two के ऊपर डिफरेंशिएबल नहीं है, कंटिन्यूस नहीं है, डिफरेंशिएबल है, ये चेक करना है। मैं कहता हूँ आप है ना differentiability चेक कर लो, टू कहाँ कहाँ पे आ रहा है देखो, एक तो इसमें और एक इसमें, डेरिवेटिव निकालना, एफ डैश एक्स निकालो, इसका डेरिवेटिव बच्चों कितना होता है बताओ, फोर एक्स माइनस के वन होता है, इसका डेरिवेटिव कितना होता है, एफ डैश एक्स फाइव होता है। आप इसमें एक्स को कितना पुट करोगे, टू, बताओ एक्स को टू पुट करोगे ये सेवन आ गया। इनमें से एक लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव है, एक राइट हैंड डेरिवेटिव। कौन सा? टू से बड़ा, तो मतलब ये तो है राइट हैंड डेरिवेटिव, ये तो क्या है बच्चों? राइट हैंड डेरिवेटिव, और ये टू से छोटा, ये क्या है आपका? Left hand derivative. आप मेरे को बताओ ये दोनों इक्वल नहीं है ना? ये दोनों बच्चों क्या है? अनइक्वल है। अगर अनइक्वल है तो डिफरेंशिएबल तो नहीं है, नहीं है ना? बट मैंने कहा था, याद करो एक थ्योरम, ये दोनों फाइनाइट तो है, ये दोनों क्या है बच्चों? दोनों के दोनों राइट हैंड डेरिवेटिव और लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव फाइनाइट है। फाइनाइट है तो इसका मतलब मैंने बताया था ना, फंक्शन कैसा होगा? कंटिन्यूअस होगा at x is equal to two. Differentiable नहीं है लेकिन कंटिन्यूअस है। समझ गया आप? तेईसवां क्वेश्चन देखो, एफ एक्स दे रखा है, वन बाय टू के ऊपर आपको चेक करना है कि क्या है। बच्चों डेरिवेटिव निकाल लो आप, एफ डैश एक्स बताओ, एक्स का डेरिवेटिव वन, यहाँ से डेरिवेटिव निकालना f dash x minus one. आपको खुद पता है कि एक डेरिवेटिव वन आ रहा है, एक माइनस वन आ रहा है, तो दोनों इक्वल नहीं है, तो फंक्शन डिफरेंशिएबल तो नहीं है, बट दोनों फाइनाइट है ना, दोनों बच्चों क्या है ये फाइनाइट है, और फाइनाइट होता है तो फंक्शन कैसा होता है? Function is always continuous at x is equal to one by two, continuous है ना, एफ एक्स इज कंटिन्यूअस। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब क्वेश्चन का मतलब इसमें जो कॉन्सेप्ट यूज होगा ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझना। इसमें कहता है कि फंक्शन डिफरेंशिएबल है वन के ऊपर, ए और बी की वैल्यू बतानी है आपको, ठीक है। डिफरेंशिएबल हो तो मैं कहता हूँ सीधा डेरिवेटिव निकाला करो ना, एफ डैश एक्स बताओ इसका डेरिवेटिव कितना हो गया, टू ए एक्स प्लस में बी, बी का जीरो, यहाँ से डेरिवेटिव निकालो आप, एफ डैश एक्स कितना आ गया टू। अच्छा किसके ऊपर निकालोगे, at x is equal to one, तो इसमें आप एफ डैश वन निकालो, मतलब टू ए आ गया, और यहाँ पे तो आप एफ डैश वन निकालोगे तो टू ही आएगा क्योंकि कांस्टेंट है। अच्छा इसमें से एक क्या है लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव, एक क्या है राइट हैंड डेरिवेटिव, ये राइट हैंड डेरिवेटिव है, हालांकि पता करने की जरूरत नहीं है आपको, और ये क्या है बच्चों लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव है। और अगर फंक्शन डिफरेंशिएबल है तो मुझे बताओ लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव इक्वल होने चाहिए ना, तो मैं कहता हूँ two a is equal to two, यानी कि a is equal to one. But अभी तो ए की वैल्यू आई है और आपसे पूछी है बी की वैल्यू भी, तो अब बताओ कि फंक्शन डिफरेंशिएबल दे रखा था, डिफरेंशिएबल का मतलब left hand derivative right hand derivative दोनों मैंने इक्वल पुट कर दिए, बट वहां से तो वैल्यू सिर्फ एक आई ए, बी कहाँ से लाए? याद करो मैंने पहला कॉन्सेप्ट बताया था कि जो फंक्शन डिफरेंशिएबल होता है वो कंटिन्यूस भी पक्का होता है, होता है ना। differentiability क्या इंप्लाई करती है, कंटिन्यूटी। इसका मतलब ये हुआ कि जो ये फंक्शन है ना ये कंटिन्यूस भी है, ये फंक्शन क्या है बच्चों, कंटिन्यूस भी है। और कंटिन्यूस फंक्शन में आप क्या करते थे याद करो पिछले चैप्टर में, आप लेफ्ट हैंड लिमिट निकालते थे, राइट हैंड लिमिट निकालते थे और दोनों को क्या पुट करते थे, इक्वल। लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट को क्या पुट कर दो बच्चों, इक्वल। लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए इसमें एक्स को वन पुट करो और राइट हैंड लिमिट के लिए इसमें x को वन पुट करो, है ना, तो ये कितना आ गया बताओ, a plus b is equal to three, a कितना है वन, तो b कितना आ गया यहाँ से टू आ गया, ठीक है। A की वैल्यू वन और b की वैल्यू टू, आपसे ऑर्डर्ड पेयर पूछ रखा है ए बी, यानी कि one two one two, option number A आ गया। अच्छा क्वेश्चन था क्योंकि differentiability है तो डेरिवेटिव निकालना है, कंटिन्यूटी है तो सीधी आपको क्या निकालनी है बच्चों, लिमिट निकालनी है। आ गया आंसर। अब देखो ये क्वेश्चन देखने में कितना बड़ा क्वेश्चन लग रहा है, बट आप ध्यान से समझो। Consider the following statement, f x ये दे रखा है, ये डिफरेंशिएबल नहीं है x इक्वल टू जीरो के ऊपर, but it is continuous everywhere, सही है ना। ये क्या है बच्चों, ट्रू है, क्योंकि ये एक मॉडुलस फंक्शन है और वो कंटिन्यूस होता है, और इसको जीरो पुट करोगे तो आंसर आएगा एक्स जीरो, इस पे ये डिफरेंशिएबल नहीं होता, मतलब ये स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। ये ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन बताओ, ये ना तो कंटिन्यूस होता ना डिफरेंशिएबल होता, सारी इंटीग्रल वैल्यू के लिए बिल्कुल सही है, ये भी क्या है बच्चों, ट्रू है। ये देखो ये डिफरेंशिएबल नहीं है कहाँ कहाँ पे, इसको जीरो पुट करोगे तो एक्स कितना आएगा बच्चों, माइनस वन, और यहाँ से वन, यानी कि डिफरेंशिएबल नहीं है इन दो वैल्यू पे, और डिफरेंशिएबल एवरीवेयर एल्स है, यस सही है, मैंने बताया था ना, इन दो के अलावा बाकी सभी वैल्यू पे क्या है, ये डिफरेंशिएबल है, मतलब कि अभी तक तीनों स्टेटमेंट ट्रू है। चौथी स्टेटमेंट देखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों। ये एफ एक्स आपको ये दे रखा है, ये कहता है डिफरेंशिएबल है x इक्वल टू जीरो पे और कंटिन्यूस भी है। अगर डिफरेंशिएबल है तो बच्चों क्या होता है, कंटिन्यूस होता है। बट अब इसमें एक डाउट है, एक बच्चा कहेगा जी आपने ये बताया था कि ये मोड एक्स आ जाए ना, तो मोड एक्स आ जाए तो वो फंक्शन इस मोड वाली वैल्यू को जीरो पुट करने पे जो एक्स की वैल्यू निकल के आएगी वहां पे डिफरेंशिएबल नहीं होता। मैंने कहा यस मैंने बताया था, बट एक कॉन्सेप्ट इसके साथ और जोड़ लो, f x x into mod x. आप ये बताओ मेरे को ये कहाँ पे डिफरेंशिएबल नहीं होता था, x इक्वल टू जीरो पे। ये x इक्वल टू जीरो पे डिफरेंशिएबल नहीं होता था, मैंने आपकी बात मान ली, बट आप मेरी भी एक बात आप मान लेना, क्या मैं ये कहता हूँ जिस पॉइंट के ऊपर ये फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं था, जिस पॉइंट के ऊपर ये फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं था, अगर उसी वैल्यू पे वही वैल्यू इसके साथ मल्टीप्लाई कर दी जाए तो ये फंक्शन डिफरेंशिएबल हो जाएगा। जैसे मैं एक और एग्जांपल देता हूँ, ऐसा, और इसके साथ मैं मल्टीप्लाई कर दूं x माइनस टू, मतलब कि ये फंक्शन पक्का डिफरेंशिएबल नहीं था टू के ऊपर, लेकिन एक ऐसी वैल्यू से मैंने मल्टीप्लाई कर दिया जिसमें x को अगर मैं टू पुट करूं तो ये खुद क्या बन रहा है, जीरो, तो फिर ये फंक्शन डिफरेंशिएबल हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, डिफरेंशिएबल एवरीवेयर। ये क्या हो जाएगा बच्चों, डिफरेंशिएबल एवरीवेयर। जैसे मैं आपको ना प्रूफ करके बता देता हूँ इसको कि इसका मतलब क्या है। फंक्शन क्या था बच्चों आपका, ये था। और कहता है ये x equal to zero के ऊपर क्या है, डिफरेंशिएबल है। आप बताओ इस मोड x को कैसे कैसे ओपन करें। एक तो इसको मोड x को x open करोगे कब, जब x क्या होगा greater than equal to zero, यानी कि एक्स स्क्वायर। और एक बार मोड x को क्या लिखोगे, माइनस एक्स, कब, जब x क्या होगा बच्चों, जीरो से छोटा। तो आप बताओ फंक्शन की दो डेफिनेशन आ गई, क्या आ गई फंक्शन की दो डेफिनेशन, एक तो एक्स स्क्वायर और एक माइनस एक्स स्क्वायर। ये कब, जब x क्या होगा जीरो या जीरो से बड़ा, और ये कब, जब x क्या होगा जीरो से छोटा। अब बताओ फंक्शन को मैंने ऐसे लिख दिया, अब तो आसान हो गया ना। अब निकालो f dash x two x, और अब निकालो f dash x minus two x, किसके ऊपर, जीरो के ऊपर। तो एफ डैश जीरो निकालो तो x की वैल्यू जीरो पुट करोगे जीरो आ गया, और यहाँ पे भी जीरो पुट करोगे जीरो आ गया। तो बताओ एक क्या है इसमें लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव, ये क्या है बच्चों राइट हैंड डेरिवेटिव है, और जीरो से छोटा है तो ये क्या है लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव। अब बताओ क्या दोनों इक्वल नहीं है क्या? अगर दोनों इक्वल है तो फिर ये फंक्शन क्या होगा, डिफरेंशिएबल होगा, कहाँ पे, x equal to zero पे। तो या तो ऐसे चेक कर लो, या मैं जो रूल बता रहा हूँ वो जैसे फटाफट बताना, x minus three into mod of x minus three plus x minus seven, ये फंक्शन कहाँ कहाँ डिफरेंशिएबल नहीं है ये बता दो। देखो पहले आप कहते हैं कि x equal to three पे भी डिफरेंशिएबल नहीं है, इसको मोड लगा लो, ठीक है। लेकिन अब तो इसके साथ जीरो बनाने वाला आ गया ना, मतलब थ्री का तो चक्कर खत्म हो गया, x equal to seven रह गया सिर्फ, है ना। It is not differentiable, x equal to seven पे ये डिफरेंशिएबल नहीं है, बाकी हर जगह ये डिफरेंशिएबल है। अब देखो छब्बीसवां क्वेश्चन, इसमें कहता है ये फंक्शन f है, ये डेरिवेबल है बच्चों, डेरिवेबल है। अभी हमने क्वेश्चन किया था ना, a और b की वैल्यू निकाली थी, a one आया था, b to आया था, सेम वही क्वेश्चन है, ठीक है। इसका क्या निकालो आप, डिफरेंशिएशन, एफ डैश एक्स निकालना, इसका डेरिवेटिव करो, कितना आ गया टू एक्स प्लस में थ्री, इसका डेरिवेटिव निकालो, ये कितना आ गया बच्चों बी, बी एक्स का बी और टू का जीरो, तो ये दोनों क्या होनी चाहिए इक्वल। अच्छा किस पे निकालोगे, वन पे निकालोगे ना, कहता है ये डेरिवेबल है सभी एक्स के लिए, तो अपने को तो वन पे निकालना पड़ेगा ना, क्योंकि डेफिनेशन में वन दे रखा है। जब सारी एक्स की वैल्यू के लिए डिफरेंशिएबल है या डेरिवेबल है तो वन पे भी डेरिवेबल होगा। और एफ डैश वन निकालो, ये तो बी कांस्टेंट है ना, एक्स है ही नहीं, तो इस पर तो कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा। तो बताओ लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव को क्या पुट करेंगे, इक्वल। बी की वैल्यू तो आ गई, बी की वैल्यू तो बच्चों आ गई, लेकिन ए ऑप्शन सही है या सी ऑप्शन सही है पता तो नहीं है। अब मैंने फिर याद करो क्या बताया था, अगर फंक्शन डिफरेंशिएबल है तो वो हमेशा कंटिन्यूस भी होगा, तो बस कंटिन्यूटी चेक कर लो। कंटिन्यूटी में क्या करते हैं, लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट को इक्वल पुट करते हैं ना, क्योंकि फंक्शन कंटिन्यूस तो तभी होगा ना जब उसकी लिमिट तो एग्जिस्ट करे, कम से कम लिमिट एग्जिस्ट करगी। लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए बच्चों x को वन पुट कर दो यहाँ पे, करना वन का square plus three into one plus a. Right hand limit के लिए x को वन पुट करो इसमें, ये कर दिया। ए बी की वैल्यू कितनी? फाइव। तो ये कितना आ गया आपका? फोर प्लस में ए और ये फाइव प्लस में टू। तो बच्चों कितना आ गया ये? A equal to seven minus four यानी कि थ्री। ए की वैल्यू थ्री, बी की वैल्यू फाइव। ऑप्शन नंबर क्या आ गया? ए आ गया। अच्छा क्वेश्चन था। ये देखो लास्ट क्वेश्चन, फ़ंक्शन आपका डिफाइन है, आप है ना डेरिवेटिव निकाल लो सीधा बस, क्योंकि differentiability की बात कर रहे हैं ना ये। एफ डैश एक्स कितना आ गया बताओ? वन। यहाँ से एफ डैश एक्स कितना आ गया? टू। आप बताओ ये दोनों डेरिवेटिव इक्वल नहीं है, दोनों डेरिवेटिव इक्वल नहीं है, तो इसका क्या मतलब हुआ? फंक्शन डिफरेंशिएबल तो नहीं है बट फाइनाइट तो है ना, बट these are finite. मैंने कहा था ना ये चीज हमेशा एग्जामिनर आपसे पूछेगा, अगर दोनों डेरिवेटिव इक्वल नहीं है बट फाइनाइट है तो डिफरेंशिएबल तो नहीं है ये। F x is not differentiable कहाँ पे? At x is equal to two. Two पे डिफरेंशिएबल तो नहीं है बट कंटिन्यूस तो है ना। F x is continuous at x is equal to two. तो ये देख लो डिफरेंशिएबल नहीं है कंटिन्यूस है, डिफरेंशिएबल नहीं है कंटिन्यूस है। ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा? सी। तो बच्चों ये सत्ताईस अच्छे क्वेश्चन थे जिसमें मैंने आपको सारे कॉन्सेप्ट डिफरेंशिएशन के सिखा दिए, differentiability के, और उस पर कैसे कैसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं वो हमने सारे के सारे डिस्कस कर दिए।